तो कभी कभी हमारी लाइफ में ऐसी चीज़ें हो जाती है जिसके लिए हम बिल्कुल भी मेंटली रेडी नहीं होते और हमें बाद में लगता है कि यार ये चीज़ें मेरे ही साथ क्यों होती है, हमेशा मेरे ही साथ बुरा क्यों होता है, मैंने किसी का क्या बिगाड़ा। और ज़्यादातर जो लोग सबकी हेल्प करते हैं, जो सबके लिए खड़े रहते हैं, सबके साथ जो चीज़ें अच्छी करते हैं, उनके साथ ही गलत होता है। और कई बार होता है हम बहुत दिल से किसी चीज़ को करने की कोशिश कर रहे होते हैं, आपने बहुत मेहनत की होती है और वो चीज़ आपको मिल नहीं पाती, तब आपके दिल में एक यही बात आती है कि मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है, और आप बहुत ही अंदर से टूट जाते हो। कुछ लोग तो उसके बाद किसी चीज़ को करना भी बंद कर देते हैं। तो ऐसा आपके साथ क्यों क्यों होता है? आज मैं आपको एक चीज़ बोलूँगी। देखो, कई बार हमारे साथ ना बहुत गलत चीज़ हो जाती है जो शायद नहीं होनी चाहिए थी, और हम उस चीज़ को लेके बैठ जाते हैं। मेंटली हमें ये लगता है कि यार हम इतना बुरा क्या किया हमने कि जिस चीज़ की सज़ा हमें मिली है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताऊंगी, कई बार जो हमारे साथ गलत हो रहा होता है ना, वो किसी बहुत अच्छी चीज़ के लिए हो रहा होता है। आप ज़रा याद करना अपने पास्ट में कि कई बार कोई ऐसी चीज़ थी जो आपके साथ हो रही थी और आपको बहुत बुरा लग रहा था कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए, क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है, लेकिन बाद में आपको हंसी आती है कि यार वो कोई इतनी बड़ी चीज़ ही नहीं थी। और कई बार ऐसा होता है कि वो जो चीज़ हुई थी, अच्छा हुआ वो चीज़ उस वक्त हो गई, क्योंकि अगर वो ना हो पाती तो आपकी लाइफ में इससे बेस्ट आगे नहीं हो पाता। जैसे आ, कहते हैं ना कि एक छोटा बच्चा होता है, वो तो किसी भी चीज़ के लिए जिद करता है, तो बच्चा बोलेगा अगर कि नहीं मुझे तो चाकू से ही खेलना है, लेकिन क्या माँ उसको चाकू खेलने के लिए दे सकती है क्योंकि वो रो रहा है? क्योंकि वो चाकू उसके लिए बहुत खतरनाक है, उससे उसको चोट लग सकती है। ऐसे ही कई बार क्या होता है, हम किसी चीज़ के लिए बहुत जिद कर रहे होते हैं कि मुझे ये चीज़ ही चाहिए, मुझे ये ही चाहिए, लेकिन वो चीज़ हमारे लिए अच्छी नहीं होती, इसीलिए भगवान हमको शायद नहीं दे रहे होते हैं। एक पिक्चर मैंने एक बार देखी थी, एक फ़ोटोग्राफ थी, जिसमें क्या था कि गॉड बने हुए थे और वो मतलब एक टैडी उनके हाथ में था और एक बहुत बड़ा टैडी उन्होंने ऐसे पीछे हाइड किया हुआ था, लेकिन वो जो बच्चा है वो रो रहा है कि मुझे यही चाहिए, वो जो छोटा सा टैडी उनको सामने दिख रहा है, लेकिन उसको नहीं मालूम है कि उससे भी बड़ी चीज़ उसके लिए है। तो कई बार ऐसे ही चीज़ होती है। और एक बार की मैंने स्टोरी सुनी थी, एक बार क्या होता है, दो लोग खोद रहे होते हैं ज़मीन, तो जब खोद रहे होते हैं खोद रहे होते हैं, एक पर्सन जब खोद रहा होता है उसमें से डायमंड निकल जाता है, ठीक है, और जब डायमंड निकल जाता है तो बहुत खुश हो जाता है, लेकिन उसको देख के दूसरा वाला बहुत उदास हो जाता है, क्योंकि वो बहुत देर से खोद रहा था लेकिन उसके पास कोई डायमंड नहीं निकला। अब वो क्या करता है, अपनी जो ज़मीन पे खोद रहा था उसको छोड़ देता है और जो दूसरे जहाँ पे उसको डायमंड मिला था, जो चला गया था अपना डायमंड लेके, वहाँ पे खोदना शुरू कर देता है कि मेरे को भी डायमंड मिलेगा। लेकिन जो उस पिक्चर में बाद में शो किया हुआ था कि जिसको डायमंड जल्दी मिल गया उसको छोटा डायमंड मिला था, लेकिन जो पर्सन जो खोद रहा था उसे खोदते हुए बहुत टाइम हो गया था लेकिन उसको डायमंड नहीं मिल रहा था, उसके उसमें बहुत बड़ा डायमंड था, और क्योंकि वो उसकी देखा देखी में अपना छोड़ के उधर ही खुदाई करने लग गया, तो उसने अपनी बेस्ट चीज़ छोड़ दी। तो हमेशा एक बात याद रखना, कुछ चीज़ें लेट मिलती हैं लेकिन बहुत बड़ी मिलती हैं, इसीलिए उस चीज़ में देरी हो रही होती है। हम डीमोटिवेट हो जाते हैं दूसरे को देख के, ये बहुत बार हुआ होगा आपके सामने कि आप कोई चीज़ कर रहे हो लेकिन आपसे पहले वो किसी और को मिल गई और आप बस इसलिए डिमोटिवेट हो कि क्या बोलते हैं मुझे ये चीज़ नहीं मिली, उसको मिल गई, मैं तो उससे ज़्यादा मेहनत कर रहा था। आपके लिए उससे बड़ी चीज़ भगवान ने सोच रखी है, इसीलिए आपको नहीं मिली। आप थोड़ा सा और सब्र सब्र रखो, आपको सब कुछ मिलेगा। मैं आपके साथ एक एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ और उनका यूट्यूब चैनल भी है, अगर आप कहोगे मैं लिंक दे दूंगी, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि आप चीज़ें दिखाते नहीं तो हमें यकीन नहीं होता, आप बोलोगे तो दिखा दूंगी। कुछ लोग अपनी चीज़ें हाइड रखना चाहते हैं, जैसे किसी ने मेल करके अपनी बात बताई थी कि कैसे कैसे उनकी लाइफ चेंज हुई, उन्होंने Hanuman chalisa संकल्प किया था, उनकी जो विश थी वो पूरी होगी। वो चाहते तो कमेंट करके भी उस चीज़ को बता सकते थे, लेकिन वो नहीं चाहते थे वो सबको शो, तो बस उन्होंने thank you लिखने के लिए वो चीज़ की थी, क्योंकि मैंने कहा था ना कि आपकी लाइफ में कोई भी चीज़ हो आप thank you ज़रूर करो, क्योंकि जब आप thank करते हो तो वो चीज़ आपको बढ़ के मिलती है, ठीक है। तो हुआ क्या कि वो जो लड़की थी वो तैयारी कर रही थी बैंकिंग की, और तैयारी कर रही थी वो बहुत टाइम से, और उनके वहाँ पे शादी भी जल्दी हो जाती है, यूपी साइड की है तो शादी जल्दी हो जाती है, तो उनके घर वाले उनके पीछे पड़े थे शादी कर लो, क्योंकि एक ही लड़की है वो। अब उन्हें शादी नहीं करनी थी क्योंकि उनको लाइफ में कुछ करना था, और क्योंकि वो सरकारी स्कूल से पढ़ी थी तो उन्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही थी चीज़ों करने में, और इतना वो फाइनेंशियली स्टेबल नहीं थी कि कहीं अच्छी जगह कोचिंग लेके जा सके। तो एक छोटा सा फ़ोन उनके पास था जिससे वो तैयारी करती थी बैंकिंग की। तो करते रहे करते रहे तो उनका लास्ट अटैम्प्ट आ गया। तो जब वो ट्वेंटी एट ईयर की थी तो उनको ये ये डेढ़ साल पहले की बात है, तो जब वो ट्वेंटी एट साल की थी तब उनको ऐसा लगा कि नहीं हो पाएगा, और क्योंकि पीओ का वो तैयारी कर रहे थे, हो नहीं पा रहा था, नहीं पहले क्लर्क की तैयारी कर रहे थे वो, तो वो क्लर्क का उनका नहीं हो पा रहा था। फिर लास्ट उनका अटैम्प्ट था, उनकी फ्रेंड ने उनको बोला कि आ, कर लो, लास्ट अटैम्प्ट है, भर लो। तो जब वो एग्जाम में गई, कई बार ऐसा होता है जब हमें पता होता है ना कि इसका इसके बाद मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरा लास्ट अटैम्प्ट है, इंसान नर्वस हो जाता है, और नर्वस होने की वजह से वो पूरा ब्लैंक हो गई और सब कुछ भूल गई। उनका एग्ज़ाम बहुत गलत, बहुत बेकार और बहुत रोए घर आके। तो उसके बाद आया मैनेजर का, पीओ बोलते हैं ना, तो उसका फॉर्म आया, तो उन्होंने उस चीज़ को पहले तो नहीं भरा, तो उनके फ्रेंड ने बोला कि यार तुम भर लो। उन्होंने कहा मैंने कभी तैयारी नहीं करी इसकी, मैंने हमेशा क्लर्क ही की है, मैंने कभी सोचा भी नहीं कि मेरा ये एग्ज़ाम निकलेगा। तो दो फॉर्म आए हुए थे उस टाइम पे, एक था उत्तरा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक और एक दूस, आई दूसरा मुझे याद नहीं आ रहा दूसरा कौन सा था, शायद एसबीआई का ही था, एसबीआई पीओ। तो उन्होंने बोला आप भर लो, तो उन्होंने कहा छोड़, चलो इतना तैयारी कर रखी तो अटैम्प्ट करने में क्या दिक्कत है, छोड़ो कर लेती हूँ। तो उन्होंने वो किया और जब रिजल्ट आया उनके वो दोनों एग्ज़ाम क्लियर हो गए।
और उसके पीछे एक सीक्रेट भी अगर आप बोलोगे कैसे वो चीज़ें हुई, मैं आपको शेयर करूँगी। लेकिन अभी मैं सिर्फ इतना बताऊंगी कि कहीं कई बार आप छोटी चीज़ के लिए कोशिश करे जा रहे हो, लेकिन भगवान ने आपसे बड़ी आपके लिए बड़ी चीज़ सोच रखी है। तो कहीं भी कभी भी होप मत खोना। अगर आप चाहते हो आपकी चीज़ें पूरी हो, आप जो चाहते हो आपकी लाइफ में चीज़ आए, तो एक तो मेहनत और दूसरा विश्वास, दोनों बहुत ज़रूरी है। विश्वास भगवान के ऊपर भी और खुद के ऊपर भी, क्योंकि उन पे ये विश्वास रखना है कि वो मुझे वो चीज़ देंगे जो मुझे चाहिए, और खुद पे विश्वास रखना है कि मैं कर सकता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, लाइक जरूर करना और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना, और आपकी लाइफ में बहुत सारी पॉजिटिविटी आए। जय श्री राम, जय बजरंगबली।